दरअसल पड़ोसी देश बांग्लादेश में राजनैतिक संकट ने अब आर्थिक संकट का रूप ले लिया है। दुनिया भर की तमाम कंपनियां यहां से अपना कारोबार समेट रही हैं। ऐसे में कयास लगाए जा रहे थे कि इसका असर भारत पर भी पड़ेगा, लेकिन रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने बताया कि बांग्लादेश के हालिया घटनाक्रम का भारत के कारोबार पर कोई खास असर नहीं हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक बांग्लादेश संकट का प्रभाव उद्योग एवं क्षेत्र विशेष की बारीकियों और जोखिम के आधार पर अलग-अलग होगा। भारतीय उद्योग जगत की साख गुणवत्ता पर निकट अवधि में इसका प्रभाव पड़ने की उम्मीद नहीं है। इसके साथ ही क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने कहा कि बांग्लादेशी मुद्रा टका के रुख पर नजर रखनी होगी। क्रिसिल के मुताबिक बांग्लादेश के साथ भारत का व्यापार अपेक्षाकृत कम है। यह पिछले वित्त वर्ष में इसके कुल एक्सपोर्ट का 2.5% और कुल इंपोर्ट का 0.3% था। इस लिहाज से देखा जाए तो मुद्रा को छोड़कर कोई खास असर नहीं दिखता, जबकि भारत से बांग्लादेश को होने वाले वस्तु एक्सपोर्ट में मुख्य रूप से कपास और सूती धागा, पेट्रोलियम उत्पाद और बिजली शामिल है, जबकि इंपोर्ट में मुख्य रूप से वनस्पति वसा तेल, समुद्री उत्पाद और परिधान शामिल हैं। जाहिर है कि इस संकट का बस इन्हीं सेक्टर पर थोड़ा असर पड़ने की आशंका है। आपको याद होगा कि पिछले महीने बांग्लादेश में छात्रों के व्यापक प्रदर्शन के बाद अराजकता फैलने से तमाम गतिविधियां ठप पड़ गई थीं। हालांकि नोबेल पुरस्कार विजेता मोहम्मद यूनुस को बांग्लादेश की अंतरिम सरकार का मुखिया बनाने के बाद से हालात थोड़े सामान्य होने लगे हैं, लेकिन जो खबर रिपोर्ट्स द्वारा मिल रही है, ऐसा लगता नहीं है कि बांग्लादेश में हालात सामान्य हुए हैं। और अब बांग्लादेश के अल्पसंख्यकों के संगठन ने देश में हुई सांप्रदायिक हिंसा की संयुक्त राष्ट्र की देखरेख में स्वतंत्र और निष्पक्ष कराए जाने की मांग की है। जहां गुरुवार को संगठन के उपाध्यक्ष निर्मल रोजारियो ने कहा कि 4 से 20 अगस्त के बीच देश भर के 76 जिलों और महानगरीय क्षेत्रों में से 68 में सांप्रदायिक हिंसा की कुल 2010 घटनाएं हुईं, जिसके परिणाम स्वरूप 9 लोगों की मौत हो गई। इसके अलावा कई सारे पूजा स्थलों पर हमला कर तोड़फोड़, लूटपाट की गई और आग के हवाले भी कर दिया गया। लेकिन जो बांग्लादेश पाकिस्तान की गोद में जाकर बैठ रहा था, भारत ने उसका तोड़ निकाल लिया है और भारत बांग्लादेश के नए दोस्त को जो वार्निंग दी है वो जानना हम सभी के लिए जरूरी है।
दरअसल भारत ने पाकिस्तान से कहा है कि वो दोनों देशों के बीच हुए एक पुराने समझौते सिंधु जल संधि में बदलाव चाहता है। ये समझौता दोनों देशों के बीच नदियों के पानी के बंटवारे के बारे में है, जहां भारत का कहना है कि इस समझौते के बाद से बहुत कुछ बदल गया है, इसलिए इसमें बदलाव की जरूरत है। हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले महीने भारत ने सिंधु जल समझौता की समीक्षा और संशोधन की मांग करते हुए पाकिस्तान को एक खास नोटिस दिया है। भारत का कहना है कि जब यह समझौता हुआ था तब की स्थिति अब नहीं है, क्योंकि मौजूदा वक्त में देश की जनसंख्या बढ़ गई है, खेती के तरीके बदल गए हैं और हमें पानी का इस्तेमाल ऊर्जा बनाने के लिए भी करना है। और जैसा कि सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में लगातार सीमा पार से आतंकवाद इस संधि के सुचारू संचालन में बाधा पहुंचा रहा है। इस वजह से भी इस समझौते पर फिर से विचार करने की जरूरत है। पर सवाल यह है, भारत ने यह फैसला क्यों लिया है? तो आपको बता दें, भारत के इस कदम के पीछे विदेशी मामलों के जानकारों का कहना है कि पाकिस्तान ने हमेशा सिंधु नदी के पानी को लेकर भारत के साथ विवाद किया है। उसने भारत के कई जल विद्युत परियोजनाओं का विरोध किया है। साथ ही पाकिस्तान से भारत में आतंकवादी हमले होते रहे हैं और जम्मू कश्मीर के लोगों को लगता है कि सिंधु जल संधि में उनके हितों की अनदेखी की गई है, जबकि पंजाब और हरियाणा इन राज्यों को लगता है कि वे सिंधु नदी के पानी का पूरा फायदा नहीं उठा पा रहे हैं। ऐसे में भारत द्वारा इस तरह का नोटिस देना इस समय बिल्कुल सही है। लेकिन हैरानी वाली बात तो यह है कि पाकिस्तान ने भी भारत के इस नोटिस जवाब दे दिया है, जहां पाकिस्तान को और से कहा गया कि वह इस समझौते को महत्वपूर्ण मानता है और उम्मीद करता है कि भारत भी चौसठ साल पहले हस्ताक्षरित इस द्विपक्षीय समझौते के प्रावधानों का पालन करेगा।